हाई दियर अगेन आइम अवेलेबल हेर बिफोर यू तो टीच यू थे काइंटेंस के कितने काइंट सोते हैं काइंस पर जाने से पहले सबसे पहले हम लोग स्वार सेंटेंस पर फोकस करते हैं या भुट बप यहां की एक है क्या है एक जो बिल्कुल सही है लेकिन यहां पर यह कुँझ जरूरी नहीं कि गृफ औप ऑफ ही आए और वना सिंगल वॉर्ट सांत अच्छाव कि क्या कहीं गई a group of words that give complete sense point में ये कि complete sense आप वो group of words complete sense दे या एक single word complete sense दे बिल्कुल वो sentence होगा for example come to me three words group of words complete sense दे दिया क्या बोला मेरे पास आओ लेकिन कभी-कभी ऐसा भी तो था come क्या ये complete sense नहीं दिया ये भी complete sense दिया आने ही कि बात कर रहे हैं तो एक single word भी sentence हो सकता है इसके कोई जरूरी नहीं कि group of words ही रहा है अच्छा रखता है group of words रहता है तो लेकिन एक word का भी sentence हो सकता है चलिए अब आते हैं हम लोग kinds of sentence kinds के माने क्या होता है kinds का meaning होता है परकार कुछ लोग ऐसे भी बिल्कुल ऐसा नहीं हो सकता है पार्स अलग चीज़ है kinds के माने होता है परकार और पार्स का या पार्स है हाँ बिल्कुल ये पार्स है तो पार्स और किसी भी चीज़ का पार्स के बारे में बात करेंगे तो वह एक particular चीज़ का पार्स होगा ये एक body पार्स ऑफ बार्डी इसके हिससे अनेक तो ये पार्स होता है लेकिन vowel kind क्या होगा ये मार्कर मेरे हाथ में है साथ में एक ये marker है अब देक्ये ये par वस्तूं के लिए kind पार्स होगा इससा होगा उसको हम लोग parts के sense मिलेते हैं तो अगर हम बोलें के parts of sentence कितने होते हैं? दो होते हैं. Subjects और predicates. यह तो आप लोग जानते हैं, यह standard 1-2 में पढ़ाई ही होगा. तो हम लोग अभी parts of sentence के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं kinds of sentence के बारे में. kinds of sentence के बारे में जब हम हो सकता है बहुत सारे नाम होते हैं उसी परकार से interrogative इसको उन्हों questions भी बोल सकते हैं उसी परकार से imperative है इसको command के नाम से भी जाना जाता है यहां लिखा हुआ है इसका नाम है exclamatory exclamatory का दूसरा नाम exclamation भी है इस परकार से नाम अनेक है लेकिन main जो common नाम है वो आपके सामने दे दिया गया है यानि assertive sentence, interrogative sentence, imperative sentence and exclamatory sentence यह चार परकार का sentence होता है अक्सर classes में जब पढ़ाई दिखाई होती है तो teachers बोलते हैं यह exclamation है यह command है यह assertive है अब students confused assertive assertive किसको कहते है हम लोग बचपन में याद किया है लेकिन बचपन की पढ़ाई क्या थी definition रटते थे हम लोग तो रटा हुआ पढ़ाई ज्यादा लंबा ठिकता नहीं है समझा हुआ पढ़ाई ठिकता इसलिए हमने क्या किया किसी चीज़ का definition नहीं लिखा और नाम definition से प sentence वाक के बचे वह sentence हो गया जैसे हमने बोला यहां आओ ये भी a sentence है उसी परकार से बोला वाक कितने जबरदस्त लग ड़े हो आज क्या बवाल लग रहे हो आज अग़र आप बगभार करते रहेंगे तो English के according, grammar के according ये चार ही परकार का sentence आपके जबान से निकलेगा, पाँचवा नहीं निकल सकता, हाँ इसके अंदर में और चीज़ें आएगे, अभी imperative पढ़ा रहे हैं, imperative के अंदर में भी बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगे, वो एक अलग चीज़ें, लेकिन normally ये लेकिन थोड़ा सा difference है, इसको थोड़ा हम लोग समाझने तो जादा बहतर होगा, assertive sentence में negative भी आ सकता है, जैसे sentence बोले कि मैं अभी kinds of sentence पढ़ा रहा हूं, और इसी के साथ बोलने तुम अभी पढ़ नहीं रहे हो, मैं पढ़ा रहा हूं, positive था, और तुम नहीं पढ़ रहे ह यह दोनों sentence assertive होगा, लेकिन अगर affirmative की बात करें, तो negative sentence affirmative के अंदर नहीं आता है, यही थोड़ा सा फर्क है, वह अलग चीज़ है, तो assertive sentence कहेंगे किसको, देखिए यहां सिर्फ word है, sentence नहीं है, definition नहीं है, सिर्फ word है, word से पहचानी है, क्या लिखा वह word आपका, information, यानि हम जिस sentence में कोई information दे रहे हैं, वो सारा information यानि सूचना, वो sentence किसके अंडर आएगा, assertive के अंदर आएगा, अब examples के रूप में अगर हम देखना चाहें, for example, आप से कोई question करे, what is the time, कितना बजा, hey bro, what is the time, आप बोलें, it's five o'clock, क्या किया आपने, आपने बोला, पांच बज है, what you are trying to say, you are doing nothing, but giving information to your friend, उसने पूछा कितना बज रहा है, बताओ, आपने बताया, पांच बज रहा है, क्या कर रहे हैं, इन्फरमेशन दे रहे हैं, जितना तरह का information आप देंगे, वो सारा का सारा assertive sentence होगा, और definition में तो बहुत लंबा चोड़ा चीज आ सकता है, लेकिन हैं, इंखी वर्ड से आपको clear कर दे रहे हैं, सारे information वाले sentence, आप से कोई पूछे, क्या आपके घर में कितने कम रहे हैं, आप बोलेंगे, मेरे घर में चार कम रहे हैं, चार कम रहे हैं, आप क्या किया, यदि आर्ट राइंग तू इंफॉर्म अबॉज आउस तो बहाँज दे रहे हैं, मेरे घर में चार कमरे हैं, किसे तो पूछा घड़ी बड़ा जबरदस्ट लगड़ा, कितने का खरीदा है, देखी सिंक्टेंस, पूछा गया, कितने का खरीदे, आपने क्या बोला, दस हजार की घड़ी है, दस हजार की घड़ी, what you are trying to do, you are doing nothing, but giving information about your watch, giving information about the price of your watch, अपने watch का price बता रहे हैं, तो क्या कर रहे हैं, information ही तो दे रहे हैं, कोई मेरे पूछा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, मैं पढ़ा रहा हूं भई, तो मैंने क्या किया उसको, उसको मैंने information दिया, जितने तरह का information आप देंगे, वो sentence आपका assertive होगा, अब बताएं कि आपने tense पर रखा है, पूरा tense information होता है कि नहीं होता है, present indefinite, मैं 5 बजे सुबा उठता हूँ, I get up at 5 o'clock in the morning, क्या कि आपने, information दिया, वो जा रहा है, present continuous, he is going, क्या कि आपने, information दिया, भई, रोको उसको वो जा रहा है, information दे दिया, मेरे पास 5000 रुपए हैं, क्या कि आपने, information दिया उसी परकार से कितना भी sentence, passive का भी बहुत सारा sentence होगा, जो जादा तर sentences तो assertive ही होते हैं, तो assertive sentence कैसे पहताने, information, जिस sentence में आप information देंगे, वो सारा का सारा sentence, assertive sentence कहलाएगा, final, शलिए, next पर आते हैं, interrogative, इसको interrogative भी बोल सकते हैं हम लोग, वैसे interrogative बोलना भी सही है, interrogative sentence क होता है, यहाँ word लिखा हुआ है, query, query, root word है, word है query, यानि पूछताच, जिस sentence में आप किसी भी परकार का interrogation करते हैं, पूछताच करते हैं, उस sentence को हम लोग interrogative sentence कहते हैं, और इसका एक अपना पहचान भी होता है, assertive में तो कुछ नहीं होता है, बस slash में full stop पढ़ जाता है, ल पूछताच किया जा रहा है, तो अभी हमने sentence से बता है, कितना बज़ रहा है, कितना बज़ रहा कि अब बाद, question mark आएगा, what is the time, what is the time, यह sentence क्या है, question है, इसको हम लोग किस में लेंगे, interrogative में लेंगे, इसको question sentence भी बोल सकते हैं, interrogative भी बोल सकते हैं, अब interrogative बनाया कैसे जाता ही, हम लोग आगे के वीडियो में देखेंगे, कि assertive से interrogative कैसे बनाया जाता है, wh question को frame करने का rule क्या है, कैसे हम question पूछ सकते हैं, यह सब चीज आगे के वीडियो में हम लोग देखेंगे, फिलहाल तो पहचानना सीख रहा है, कि कैसे पहचाने के यह assertive है, कैसे पहचा हम लोग आते हैं, फोड़ा बड़ा है, imperative sentence, imperative sentence के अंदर में बहुत साड़ी चीज़ें आती है, इसके अंदर एक optative sentence भी आता है, जिसमें दवा, बदवा, शड़ाप, यह सब चीज हम लोग करने से बोलते हैं, जुग जुग जीओ, दूदो नौहाओ, पूतो फलो, यह सब optative sentences में आता है, भगवान करें, तुम पास हो जाओ, अल्ला करें, तुम बहुत तरफ्की करो, तो ऐसा sentence हम लोग जब बोलते हैं, तो सब sentence इसी के अंदर में आएगा, लेकिन फिलाल उसके बारे में हम लोग विसकस नहीं कर रहे हैं, imperative में common कुछ चीज़ें हैं, जैसे यहा prohibition, prohibition के meaning क्या होता है, prohibition का meaning होता है, निशेव, यानि मना करना, कैसे हम किसी चीसको मना करते हैं, order दो तरह का होता है, positive order एक negative order, positive order क्या होआ, बैठो, और negative order मत बैठो, ना बैठो, यहां पर बता दे रहे हैं, तो यही sentence क्या होगा मेरा, imperative होगा, उसी परकार से instruction, instruction एक politically ज तो वो instruction हो गया request क्या हो गया अनुरोब करते हैं हम लोग किर्पिया करके बैठ जाएए बढ़ाय महरबानी आजकल तो इस सब जमाना लज गया खिर्पिया और बढ़ाय महरबानी का आजकल जो हम लोग को का tone है न वो थोड़ा सा polite हुआ तो वो request बन जाएगा और थोड़ा सा request बन गया अब किर्पिया कहां लगाते हैं लोग कहां बोलते हैं बढ़ाय महरबानी उठ जाएए बहुत कम हो गया यह सब चीज खेर कोई दिखकत नहीं इंग्लिश तो वही होगा please इंग्लिश चाहे बोले भाया जी उठ जाए तो भाया जी का ब्रदर जी नहीं होगा वह मुबाइल दो मुझसे बात मत करो यहां मत बैठो यहां मत सो this and that जितना भी चीज होगा यह सब किसमें आएगा imperative में imperative तो हाला कि हम अलग से आपको पढ़ाएंगे लेकिन थोड़ा सा एक चीज बता देते हैं imperative sentence पहचानने का एक और तरीका है जैसे imperative पहचानने का तरीका कि क्यों नहीं होता है यहां पर हर imperative sentence में यू छुपा हुआ होता है कौन सा यू रहता है कभी भी सामने नहीं आता है ऐसा कैसे हो जाएगा देखिए हमने बोला imperative sentence क्या करते हैं और देते हैं तो अब बताईए परसन कितने परकार की होते हैं तेन फर्स परसन सेकेंड परसन और third person अब बताईए कि first person को आपका भी order दे सकते हैं हम अपने आपको बोले अजीम सर बैठ जाईए लगता है अजीम सर का पेंज धीला होगे अपने आप से बात कर रहे हैं ऐसा होगा third person जो यहां available ही नहीं है हम उसको order दे सकते हैं नहीं दे सकते हैं किसको order देंगे you को हमेशा second ही person को order दे सकते हैं अब कोई बोले सर जो अवे लेबल नहीं उसको phone पर बोल सकते हैं तो यहां पर जो पहले जमानी की जो book आती थी उसमें लिखा आता था कि जो person आपके पास ना हो जिसके बारे में बात की जा रही हो वो third person होता आज के जमाने में नहीं होगा the person who is not connected with you is third person person जो आप से connected नहीं है जुड़ा हुआ नहीं है वो third person होगा and the person who is connected to you is called second person अब बताये कि आप मेरे सामने हैं हम आपको order दे हैं लिख लिजिए इन सब चीजों को हमने किसको order दिया आपको आप क्या है हमसे connected है की नहीं है है आप second person है अब हमको हलवाई क order देना है पांच किलो लड्डू का अब बताई जाना तो पड़ेगा technology के जमाना जाना काएगा WhatsApp कर देंगे mobile phone कर लेंगे भया पांच किलो लड्डू शाम में हमको चाहिए अब वो चाहे अमेरिका में बैठा हुआ हो चाहे बिहार में हो चाहे यूपी में हो कहीं भी हो वो जाहे इसको और देना है कि ये सेंटेंस स्टार्ट होगा वर्ब से इसमें ना सब्जेक्ट होगा ना हेल्पिंग वर्ब होगा चलिए लास्ट है आपका exclamation हाला कि exclamation में जादा बताने की जरूबत नहीं एक video डाला हुआ है जिसमें हमने complete exclamatory पढ़ा के रखा है कि exclamation या exclamatory sentence कहते किसे हैं और कैसे उसको use करेंगे फिर भी थोड़ा सा एक मिंट देख लेते हैं exclamation sentence किसे कहते हैं इजे कहते हैं हम लोग surprising sentence जिस sentence में हम थोड़ा आश्चर चकीत हो जाए यानि जो चीज हम अमारे सोच से थोड़ा ऊपर या नीचे हो जाए जैसे किसी person को हमने पहले से सुन रखा है अब जब उससे मिले तो बिल्कुल अलग रहा है यह तो बड़ा अजीब इंसान है यानि सोचाता कुछ निकला कुछ फोड़ा पहार निकली चुईया तो वह एक अलग matter है तो वह positive भी हो सकता है negative भी हो सकता है किसी building के बारे में ब आज महल को देखतर हक्के बक्के रहे गए पूरी दुनिया हक्का बक्का है जो नहीं देखें वो जाकर देख लीजे समझ में आ जाएगा तो वहाँ पड़ा क्या कर रहे हैं surprising sentence बोल रहे हैं तो surprising sentence कैसा with strong feeling and emotion यानि अंदर की strong feeling और आपका emotion सब कुछ उसके साथ है वही sentence surprising sentence ह होगा और sentence को हम लोग क्या बोलेंगे exclamation या exclamatory इसका पूरा detailed video available है उसको आप देख लेंगे तो पूरा exclamation समझ में आ जाए कि इसको कहते हैं exclamation sentence को पहचानने के लिए sign of exclamation है ये भी last में रहे बस समझ लीजी कि exclamation या exclamatory sentence है तो उम्मीद है कि kinds of sentence आप लोगों को clear हो गया ह होगा अब आगर आपके सामने कोई sentence बोलाएं या लिखा हुआ रहे तो आप बड़े आसानी से पहचान सकते हैं कि या assertive है कि क्या है तो एक बार और एक जलक में देख लेते हैं sentence कितने परकार का चार उसके बाद कौन-कौन assertive किसको कहेंगे जिसमें जिसमें बुलिए एडवाइज बगरा भी इसी में आएगा एडवाइज भी आएलेकि इसके बारे बात नहीं कर रहे हैं एक्स्क्लामेशन किसे में लास्ट में एक्स्क्लामेशन साइन रहता है तो होफुली यू गाइज में अंडर्स्टैंड डिस वीडियो और प्रैक्टिस एट हों सेंटेंस का एक्समू बना लिजी आर्टस सेंटेंस बीस सेंटेंस पच्चिस सेंटेंस और उसके बाद खुछ से देखी कि या करते यह प्रैक्टिस हो जाएगी क्योंकि आगे जो चीज हम लोग पढ़ाने वाले हैं उसमें हम डायेक्ली बोलेंगे असर्टिव के साथ यह नहीं होता इंट्रोगेटिव में ऐसा होता तो अगर आप असर्टिव पहचानेंगे ही नी तो मेरी बात को समझ कैसे पाएंग करेंगे उमीद है कि वीडियो पसंद आ रहा होगा अगर पसंद आ रहा है तो लाइक करें कमेंट करें दोसरों के साथ शेयर भी करें हो सकता आपकी कुछ फ्रेंड्स ऐसे हैं जिन तक यह वीडियो नहीं पहुंच पा रहे हैं तो आपके जरी अगर किसी की मदद हो जाए तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा हमारे में भी बहुत अच्छा होगा ठीक है तो फिर मिलते हैं आपसे अखले वीडियो के साथ बाबाई को अच्छा है झाल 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 झाल